हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत बढ़िया होंगे। मैं KR Saini, KR education पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, डीए और डीआर के रिगार्डिंग एक latest update लेकर आया हूं। पिछले तीन महीनों से AICPIN के आंकड़े यहाँ पे जारी नहीं किए जा रहे थे, उनका काफ़ी लंबे समय से इंतजार किया जा रहा था। अब जो है फाइनली जाके इंतजार खत्म हुआ। फरवरी, मार्च और अप्रैल तीनों महीनों के आंकड़े आज जारी कर दिए हैं लेबर ब्यूरो की तरफ से। अब जो है अपन डिसाइड कर सकते हैं कि जुलाई से जो डीए और डीआर बढ़ने वाला है वो कितना बढ़ेगा, तिरपन परसेंट मिलेगा या चौवन परसेंट मिलेगा। जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा, आपका जो डीए और डीआर है आपको एक जनवरी को बढ़ता है और एक जुलाई से बढ़ता है। तो ये पिछले छः छः महीने की जो रिपोर्ट होती है ये आंकड़ों की, AICPIN के आंकड़ों की, उन्हीं के आधार पर डिसाइड होता है कि आपका जो जनवरी और जुलाई में मिलने वाला डीए और डीआर कितना होता है। तो अब जो है जुलाई का जो डीए और डीआर बढ़ने वाला है ये आपका डिसाइड होगा जनवरी से लेकर जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, इन छः महीनों की जो रिपोर्ट है उनके आधार पर। अप्रैल तक की अपने पास रिपोर्ट आ चुकी है, मई और जून दो महीनों की रिपोर्ट आनी बाकी है। छः महीने की रिपोर्ट के बाद में क्लियर हो जाएगा कि आपका जुलाई से डीए और डीआर कितना बढ़ेगा। और अभी तक जो चार महीने की रिपोर्ट आई है उसके आधार पर डीए और डीआर आपका कितना पहुंच चुका है वो आप जो ऑनलाइन डीए कैलकुलेटर के माध्यम से आपको बताऊंगा। साथ ही दोस्तों देखेंगे कि फरवरी, मार्च, अप्रैल में आंकड़े कैसे कैसे रहे, किसमें कमी हुई, क्या बढ़ोतरी हुई है, सारा कुछ इस वीडियो में बात करेंगे और ऑनलाइन डीए के माध्यम से, कैलकुलेटर के माध्यम से आपको सारा कुछ यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। एक तरह से अच्छी खुशखबरी है क्योंकि काफ़ी सस्पेंस बना हुआ था कि डीए और डीआर जो इनके आंकड़े जो है release नहीं करे तो डीए और डीआर की गणना सरकार कैसे करेगी, क्या करेगी। तो फाइनली यहाँ पे आंकड़े जारी हो गए। तो अब जो है डीए और डीआर की पहले जो गणना होती थी वैसी होती रहेगी। अब जो मैं आपको ये जो रिपोर्ट आई है वो दिखा देता हूँ, आपके तीनों महीनों के जो आंकड़े आए हैं वो आपको दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों, स्क्रीन पे government of India, ministry of labour and employment, labour bureau की रिपोर्ट आप देख पा रहे होंगे। सात जून 2024 आज की ही रिपोर्ट है और तीन महीनों के जो इंडेक्स जारी कर रहे हैं फरवरी, मार्च और अप्रैल के। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे पहले अप्रैल आपका जनवरी में जो है आंकड़ा था एक सौ अड़तीस पॉइंट नाइन था और उसमें पॉइंट तीन की वृद्धि की गई है और आपका पहुंच गया फरवरी के अंदर एक सौ उनतालीस पॉइंट दो। इन, इन सब चीज़ों पे जो ये आंकड़े डिसाइड होते हैं, फूड बेवरेज है, आपका हाउसिंग है, फ्यूल लाइट है, इन सब पे। और आपका जो है फरवरी से मार्च में जब आंकड़े गए तो इसमें कमी हुई है। कहने का मतलब महंगाई कमी हुई है। एक तरह से महंगाई कहाँ से कमी हुई है, आंकड़ों में यहाँ पे कमी क्यों हुई है? यहाँ पे जो कमी आई है वो आपकी नेगेटिव ग्रोथ दिखाता है आपके डी ओ डी आर में। यहाँ से फिर से जो है आपके पॉइंट फाइव की वृद्धि हुई है और एक सौ उनतालीस पॉइंट चार पे आंकड़े आ गए हैं। तो मतलब लगभग आंकड़े जो है फरवरी के थे वो यहाँ पे अप्रैल के अंदर आ जाते हैं, पॉइंट टू की वृद्धि हुई है। क्योंकि यहाँ पे जो कमी हुई थी, ये कमी ये एक तरह से आपके डी ओ डी आर को नेगेटिव ग्रोथ यहाँ पे दिखा देती है। तो इसी आधार पे आपका जो डी ए डी आर काफ़ी तेज़ी से बढ़ने वाला था उसमें यहाँ पे थोड़ी सी एक तो नेगेटिविटी आ जाती है और वो जो है आपका यहाँ होल्ड हो जाता है। अब देखिए ये जो है आंकड़े कोई किसी मन से नहीं करते हैं, ये आपके जो इन सब चीज़ों के जो दाम होते हैं उसके आधार पे आंकड़े डिसाइड होते हैं। फिर भी जो आंकड़े जारी हुए हैं अभी तक के चार महीनों के, इन आंकड़ों के आधार पे मैं आपको ऑनलाइन डीए कैलकुलेटर लेके चलता हूँ, वहाँ से सारा कुछ डिसाइड हो जाएगा कि अभी तक जो है आपका DA/DR कितना बढ़ चुका है और जुलाई से जो है लगने वाला कितना आपको मिल सकता है। तो ये तीन महीनों की रिपोर्ट आई है आज ही की डेट में, देख सकते हैं आप। तीनों के मैंने आपके आंकड़े बताए हैं। फरवरी से मार्च में जब गए तो आंकड़ों में कमी हुई है, मार्च से अप्रैल में गए तो फिर से आंकड़ों में वृद्धि हुई है। आज ही की रिपोर्ट है, मैं आपको ऑनलाइन डीए कैलकुलेटर के माध्यम से वहाँ पर लेके चलता हूँ और देखेंगे उसमें ये आंकड़े डालने के बाद में कि कितना जो है आपका डीए और डीआर निकल के आ रहा है। दोस्तों स्क्रीन पे आप डीए कैलकुलेटर देख पा रहे होंगे ऑनलाइन। यहाँ पे देखिए सबसे नीचे अपन स्क्रॉल करते हैं तो अपन फरवरी की रिपोर्ट अपने पास आई है और जनवरी की जो रिपोर्ट आई थी वहाँ तक आपका डीए जो है पचास पॉइंट चौरासी पहुँच चुका था। अब मैं इसके अंदर फरवरी की जो आंकड़े आए वो अगर डालता हूँ, यहाँ पे आंकड़े डालेंगे इधर, तो यहाँ पे डीए जो भी बनेगा वो कैलकुलेशन होकर निकल के आ जाएगा। तो देखिए मैं फरवरी का आंकड़ा इसमें डालता हूँ एक सौ उनतालीस पॉइंट दो, तो आपका एक सौ उनतालीस पॉइंट दो, तो देखिए आपका जो सामने आंकड़ा निकल के आ जाता है एक इक्यावन पॉइंट चौवालीस। और इसके बाद में मैं फिर से जो है मार्च का आंकड़ा जो आज release हुआ एक सौ अड़तीस पॉइंट एक सौ अड़तीस पॉइंट नाइन ये डालता हूँ तो इक्यावन पॉइंट पचानवे पहुँच जाता है। और अप्रैल का जो आंकड़ा मैं डालता हूँ एक सौ उनतालीस पॉइंट एक सौ उनतालीस पॉइंट चार, तो आपका जो आंकड़ा है वो पहुँच जाता है आपका बावन पॉइंट बयालीस पे। यानी आपका जो डीए है 52 प्लस हो चुका है, 52 प्लस हो चुका है। अगर आंकड़ों में आगे वृद्धि होती है तो ये जो है 53, 54 यहाँ तक पहुँच सकता है। अब देखिए दोस्तों मैं मान लेता हूँ कि आंकड़ों में वृद्धि नहीं होती है, एक सौ उनतालीस पॉइंट चार यहाँ पे रहता है, यानी आगे, क्योंकि दोस्तों कमी भी हो सकती है वृद्धि भी हो सकती है। अपन ना कमी कर रहे हैं ना वृद्धि कर रहे हैं। मैं यही आंकड़े रख लेता हूँ अगले दो महीनों के, मई के और जून के। तो देखिए इसमें मैं एक सौ उनतालीस पॉइंट चार डालता हूँ, एक सौ उनतालीस पॉइंट चार ये डालता हूँ और फिर अगले महीने में भी जून में भी एक सौ उनतालीस पॉइंट चार कर देता हूँ। तो देखिए इतना जो है आपका डीए कम से कम बढ़ने वाला है, यानी सामने आपकी रिपोर्ट निकल के आ रही है कि डीए और डीआर जो है तिरपन प्लस हो रहा है, यानी कि तीन परसेंट में आपकी जो है DA/DR की वृद्धि कंफर्म है। अगर दोस्तों मान लेते हैं कि यहाँ पे एक सौ उनतालीस जो है एक सौ उनतालीस पॉइंट चार है, इसमें इनमें सब में वृद्धि होने के बाद में यहाँ पे अगर आंकड़े मान लो कि एक सौ चालीस आ जाते हैं कैसे भी करके इसमें वृद्धि होने के बाद में, तो 140 अगर अपन इसमें डालते हैं तो आपके पास में फिर भी जो है तिरपन पॉइंट उन्नीस ही आ रहा है। तो कहने का मतलब चौवन पे पहुंचने के लिए आपको यहाँ पे बहुत अच्छी ग्रोथ चाहिए जो कि पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे मेरे हिसाब से जो है आपका आंकड़ा इतना ही एक सौ उनतालीस चालीस के आसपास ही रहने वाला है और एक सौ उनतालीस चालीस के बाद में फाइनल अगर आंकड़ा आपका यही रहता है तो फिर जो है आपका डीए तिरपन परसेंट ही आपको यहाँ पे मिलेगा। क्योंकि दोस्तों एक जो है नेगेटिव फैक्टर ये हो गया कि आपका फरवरी से जो मार्च में गया यहाँ पे नेगेटिव नेगेटिव जो है कम हुए पॉइंट, उस आधार पे आपका, नहीं तो पहले ऐसा डिसाइड किया जा रहा था कि डीए और डीआर जो है चौवन परसेंट या पचपन परसेंट आराम से मिल जाएगा, लेकिन अब जो है तिरपन परसेंट आपका कन्फर्म है। चौवन परसेंट जो है, चौवन परसेंट के लिए यहाँ पे काफ़ी बड़ी छलांग जो है लगाएंगे आंकड़े, तभी जो है चौवन परसेंट पॉसिबल है, अन्यथा चौवन परसेंट नहीं होगा। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे अभी तक मैं जो है कह सकता हूँ कि फिफ्टी थ्री परसेंट जो है यानी तीन परसेंट की वृद्धि आपके आराम से आंकड़ों में होगी किसी भी तरह से। अगर इन आंकड़ों में एक सौ उनतालीस पॉइंट चार है और इसमें पॉइंट फोर की अगर कमी भी हो जाती है तो भी जो है आपके आंकड़े देख लीजिए तिरपन परसेंट प्लस ही रहेंगे। ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी कि आपका जो है आंकड़े तिरपन पॉइंट देख लीजिए मैं यहाँ पे कमी कर रहा हूँ पॉइंट फोर की, फिर भी जो आंकड़े तिरपन पॉइंट दस आ रहे हैं, कहने का मतलब सीधा सीधा ये है कि तिरपन परसेंट आपका डीए और डीआर निश्चित मिल जाएगा। अगर एक सौ चौवन परसेंट होगा तो उसके लिए यहाँ पे आंकड़ों में काफ़ी बड़ी छलांग लगानी होगी, जो कि पॉसिबल नहीं दिख रहा है मेरे को। तो तीन परसेंट की आपकी वृद्धि जो है DA/DR की आप मान सकते हो। तो एक तरह से यहाँ पे क्लियर हुआ, अच्छी खबर है कि तीन परसेंट आपको डीए और डीआर जुलाई से मिल जाएगा। विद जब भी अनाउंसमेंट होता है, सितंबर में इसका अनाउंसमेंट होता है, अक्टूबर में आपको मिलता है। और बेसिक और डीए मर्ज होगा नहीं होगा, अगर बेसिक और डीए मर्ज होता है तो तीन परसेंट बढ़ जाएगा मर्ज होने के बाद में, अन्यथा आपका जो है ये तिरपन चौपन परसेंट ऐसे चलता रहेगा। तो तिरपन परसेंट आप अभी तक मान सकते हो, बाकी अगले दो महीनों के आंकड़े आएंगे उसके आधार पर डिसाइड होगा। फिर भी मेरी तरफ से मैं कहूँगा कि तिरपन परसेंट ही बढ़ेगा, चौवन परसेंट यहाँ पे पॉसिबल नहीं हो पा रहा है। तो ये थी एक छोटी सी update दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट update थी, काफ़ी लंबे समय से इंतजार था इसका AICPIN के आंकड़ों का, और आज जाके जारी हुआ है। तो इसमें जो है आपका सारा कुछ क्लियर हुआ है कि आपको डी और डी आर जो है कितना परसेंट यहाँ पे जुलाई से मिलने वाला है। तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी update, महत्वपूर्ण update. I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिए, ऐसी इन्फॉर्मेटिव update आपको मिलती रहेगी। Thank you.